जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 3.2 का क्वेश्चन नंबर टू। इसमें हमें तीन क्वेश्चन दिए हैं और इसमें पूछा है कि ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू के गुणोत्तर की तुलना करके बताओ कि रेखाएँ एक बिंदु में छेद करती हैं, समांतर हैं अथवा समपाती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पता होना चाहिए कि ए वन, ए टू और बी वन, बी टू क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे ए वन बटे ए टू क्या होगा हमारा, देखो ये ए वन है और ए वन है फाइव और ए टू है सेवन, तो यहाँ आ जाएगा पाँच बटे सात। उसके बाद बी वन बटे बी टू, तो बी वन हमारा क्या होगा माइनस फोर और बी टू होगा हमारा प्लस सिक्स, ठीक है। अब ये दोनों नंबर यहाँ पर दो से कट रहे हैं, दो दूनी चार, दो तिया छः, ओके। अब हमें लेना है सी वन बटे सी टू, तो सी वन हमारा होगा एट और सी टू होगा माइनस नाइन, ओके। अब यहाँ पर हमने देखा कि ए वन बटे ए टू, हम लिख के बताएंगे यहाँ पर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। देखो ये ए वन बटे ए टू है, क्या है ए वन बटे ए टू, पाँच, पाँच बटे सात, ठीक है, पाँच बटे सात और बी वन बटे बी टू है माइनस दो बटे तीन। तो ये दोनों वैल्यूज़ बराबर नहीं है, इसलिए ये जो हमारा क्वेश्चन है इसका आंसर आएगा बनती रेखाएं एक बिंदु में छेद करती हैं। हमें यहाँ लिखना पड़ेगा एक बिंदु में छेद करती हैं, ठीक है। कब? जब ए वन बटे ए टू बराबर नॉट बी वन बटे B two. Question number two पे चलते हैं। इसमें हमें दिया गया है nine x plus three y plus बारह इज इक्वल टू ज़ीरो, अठारह x plus C six y plus चौबीस। सबसे पहले हम यहाँ पर ए वन बटे ए टू निकालेंगे सभी वैल्यूज़, ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू, ठीक है। तो यहाँ पे ए वन हमारा हो जाएगा नौ, ए टू हो जाएगा अट्ठारह, फिर बी वन हो जाएगा थ्री, बी टू हो जाएगा सिक्स <clears throat> और सी वन हो जाएगा बारह और सी टू हो जाएगा चौबीस। ओके, तो यहाँ पर देखिए सभी नंबर ना कट रहे हैं। पहले नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस। तो सारी वैल्यूज़ हमारी बराबर हैं। तो पहले हम इसे लिखेंगे इस तरह, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। इस कंडीशन में हमें यहाँ लिखना पड़ेगा कि संपाती रेखाएं हैं। जब सभी वैल्यूज़ बराबर होंगी तो हमारा आंसर आएगा संपाती रेखाएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में भी सबसे पहले हमें ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू फाइंड करना होगा। तो ए वन है यहाँ पर सिक्स और ए टू है टू। ओके, फिर बी वन है यहाँ पर माइनस थ्री और बी टू है माइनस वाई, सी वन है यहाँ पर दस और सी टू है यहाँ पर नाइन। ओके, यहाँ पर देखिए कट रहा है, दो एकम दो, दो तिया छः, तीन बटे एक, माइनस से माइनस कट, यहाँ सॉरी वाई नहीं आएगा, यहाँ पर, यहाँ पर वाई नहीं आएगा, यहाँ पर वन आएगा। ओके, तो यहाँ पर आएगा हमारा वन। ठीक है, तो ये हो गया हमारा तीन बटे एक और दस बटे नौ नहीं कटेगा, एज it is रहेगा। तो सबसे पहले हम लिखेंगे ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर नॉट सी वन बटे सी टू। ओके, ये देखो ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के, तो हमने इस तरह लिख दिया, और बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के। इस कंडीशन में हमारी रेखाएं समांतर होंगी, समांतर रेखाएं। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।